आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV.
सब लोग अपने घरों में बैठे रहते हैं। सरपंच दिन के धूप में आग बुझाता है जंगलों की, उसका कोई बीमा नहीं है।
हम माननीय मुख्यमंत्री जी से मिले, आश्वासन तो मिला, लेकिन वन पंचायतों के क्षेत्र में सरकार का कोई ध्यान नहीं है सर।
जो सरपंच लोगों की अनदेखी की गई है, ये हमको एक मृत पद लग रहा है कि जितने यहाँ इसमें काम है वो काम तो सरकारी आपके डीएफओ करेंगे, आपके फॉरेस्टर करेंगे, आपके फॉरेस्ट गार्ड करेंगे, तो क्या ये सब धूप सेकने के लिए आए हुए हैं या ये पद धूप सेकने के लिए रखे हुए हैं? आपके प्रधान क्या काम करते हैं? मैं जानना चाहता हूँ पुष्कर Dhami जी से, मैं जानना चाहता हूँ प्रमोद नैनवाल जी से। अगर इन सरपंचों की अनदेखी होती है तो पूरी की पूरी उत्तराखंड सरकार की अनदेखी है ये, और उदासीन रवैया है उत्तराखंड सरकार का ये।
अरे आने वाला जो समय होगा, लोकसभा चुनाव होगा, हम अपने सहयोगी संगठनों के साथ इसका बहिष्कार करेंगे अगर हमारी मांगों पे इस, मतलब ध्यान नहीं दिया गया तो।
कि अगर सरकार ने हमारी बात सुनी तो ठीक है, और ना सुनी तो आने वाले लोकसभा में पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी का बहिष्कार किया जाएगा। धन्यवाद।
उत्तराखंड वन पंचायत के सरपंचों ने आज देहरादून में एक बैठक की है और शाम को मुख्यमंत्री से इनकी मुलाकात होनी है। कई लंबित मांगे हैं जिनको लेकर सरपंच इस समय बातचीत कर रहे हैं। इनकी बैठक भी हुई है, इनसे बात करेंगे कि क्या वो मुद्दे हैं जो लंबे समय से जिनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अभी वो पूरी नहीं हो पाई। आपका क्या शुभ नाम है?
मेरा नाम राधा बिष्ट है।
कहाँ से हैं राधा जी आप?
मैं चौखुटिया ब्लॉक से, रेंज हमारा चौखुटिया है, वहाँ से हम यहाँ अभी।
अच्छा, कब से हैं आप सरपंच?
मुझे ढाई साल हो गया है, ढाई साल और बचा है। और इस बीच हमारे वहाँ पे ऐसा कोई कार्य नहीं हुआ है जिससे सरपंचों को कोई मतलब मानदेय वगैरह या कुछ चीज़ का उतना सहयोग मिले। अपने खर्चे से आना जाना वो सब कुछ हमारा होता है। उसके बावजूद जो फायर सीजन में हम लोग काम करते हैं तो एक महिला होकर अपने घर गृहस्थी छोड़ के यदि वो जंगल में रात या शाम को या जब भी जाए तो उसका क्या वो हो सकता है मतलब। और उसके बाद भी हमारे साथ जो स, हमारे साथ जो सदस्य हैं पीछे हमारे, वो लोग भी सहयोग नहीं देते। एक सरपंच मात्र ही अपने साथ एक दो लोग जो हम लोग महिला समूह के जुड़े हुए हैं, हम सब मिलके ही आग बुझाते हैं।
आग बुझाने का काम भी करते हैं आप?
हाँ, और उससे मतलब हम इसीलिए यहाँ पे भी आए हैं कि सरपंचों का भी यदि प्रधानों की तरह कोई मानदेय हो तो हमारे घर वाले भी हमें खुशी खुशी भेजें वहाँ पे कि आ, चलो आज, जबकि आप सभी को पता है कि जंगल हमारे लिए कितने इम्पोर्टेंट है। अभी हमारे वहाँ कितना वायु प्रदूषण है, उसके लिए जंगलों में आग लगना कितना वो हो रहा है ना, तो उसके लिए भी हमारे घर वाले मतलब रोकते हैं कि अगर कुछ हो जाएगा तुम्हें तो उसके लिए कौन जिम्मेदार रहेगा। और घर।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम है अनीता चौधरी और मेरे ज़िले का नाम है रुद्रप्रयाग। और मैं
रुद्रप्रयाग से अनीता जी आप हैं, कैसे काम करती है जब मानदेय नहीं मिलता तो?
ऐसे ही जैसे मीटिंगों में जाना है तो अपने खर्चे में आना जाना है, जैसे अब जंगलों में आग लगना है तो सेम वही जो बात अभी राधा जी ने बताई है तो सेम वही हाल है।
हमारे
महिलाओं के लिए सरपंच का काम करना बड़ा मुश्किल है। आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम, मैं सबसे पहले तो मीडिया का धन्यवाद करना चाहता हूँ। मेरा नाम कमल सुनाल, मैं ब्लॉक रामगढ़ से सरपंच अध्यक्ष। तो मैं आपको मीडिया के तहत ये बताना चाह रहा हूँ कि हमने आज से नहीं, मतलब जब तक मैं अपने 2017 से चला हूँ इस मुद्दे में, कई बार हमने पत्राचार करे, कई बार हमने ज्ञापन सौंपे, कई बार हमने बुद्ध पार्क में धरना प्रदर्शन भी करे, तो हमें आज तक हमारी मांगों को लेकर हमें गुमराह कर दिया गया है। जो हमारी 18-19 सूत्रें मांगे हैं उसमें से आज तक हमारी कोई मांगे नहीं पूरी। जैसे कि सरपंचों को मानदेय होना जरूरी है, बगैर मानदेय के सरपंच आज भी अगर क्षेत्र में कहीं बैठक होती है अपने जेब से अपने अपना पैसा लगा के जाता है ना। सरपंचों को मानदेय, आग जैसी यमी घटना में सरपंच एक जंगल में उस टाइम सब लोग अपने घरों में बैठे रहते हैं, सरपंच दिन के धूप में आग बुझाता है जंगलों की, उसका कोई बीमा नहीं है आज तक, किसी का कोई बीमा कोई नहीं है। हमने कई बारी हमने विधायक जी से भी रखी ये मांगे, हमने डीएफओ साहब से भी रखी, रेंजर स्तर से भी बैठक करी, हमने कहा ये आज तक हमारा कोई इसमें लाभ नहीं मिला। दूसरी बात यह है, मुआवजा जो है सरपंचों का जो बीमा होना है, जानवरों का मुआवजा जो है, जानवरों का मुआवजा हमारा क्या है कि बा गुलदार द्वारा अगर जानवर मार दिए गए तो उसका पाँच साल में छः साल में मुआवजा उसका मिल रहा है, उससे ग्रामीण परेशान है। तो उस मुआवजे को हम कहते हैं शीघ्र से शीघ्र उपलब्ध कराने की कोशिश करें।
आप तो रामगढ़ से हैं, भीमताल में इन दिनों बड़ी घटनाएं हो रही हैं, तो वो क्या स्थिति है वहां पर, क्या चल रहा है?
वहाँ की स्थिति भी है सर कि वहाँ पे भी स्थिति है विभाग की लापरवाही, वन विभाग की लापरवाही। ये मैं पहले भी उनको रेंजर साहब, हमारे प्रमोद कुमार जी रेंजर साहब में पहले भी उनको कॉल कर चुका हूँ, उनको वीडियो के तहत भी मैंने कहा ये रेंजर साहब ये ऐसी ऐसी स्थिति है, अभी भी इनको बचा लो जितनी जाने ब... उसके बाद भी आए दिन ये परसों एक बालिका तो बालिका को जो हमारे भीमताल ब्लॉक में, उसके बाद ही चार दिन के बाद उस बालिका का ऐसा यहाँ तो हो गया है, आप लगाइए तो हमारी कहाँ तक कहाँ सुनी जा रही है, कौन सुन रहा है हमारी?
कोई नहीं सुन रहा। चलिए और लोगों से भी आप आइए। पांडे जी, क्या है मुख्य मांगे आपकी और कब से लंबित चल रही हैं?
जी, हमारी वन पंचायत सरपंचों की मांगे विगत पाँच छः वर्षों से हम इसमें प्रयासरत हैं और एक दो बार हम माननीय मुख्यमंत्री जी से भी एक सौहार्दपूर्वक उनसे मिलना हुआ और उनसे निवेदन किया गया और माननीय मुख्यमंत्री जी ने आश्वासन तो दिया, लेकिन पिछले वर्ष ही हमारे सरपंच लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से मिले, आश्वासन तो मिला, लेकिन वन पंचायतों के क्षेत्र में सरकार का कोई ध्यान नहीं है सर। जबकि पर्यावरण के क्षेत्र में है, हम कहते हैं हमारा पर्वतीय है, हमारे देवभूमि है, वनों वन ही हमारे साधन हैं और वनों से ही ये जो शुद्ध हवा है, पानी है, लकड़ी है, चारा है, सब प्राप्त होता है। और उसकी रखवाली करने वाले सरपंच, और सरपंचों के साथ कहीं कहीं एक कार्यकारिणी भी होती है जो पंचगण होते हैं, कहीं कहीं वो भी सक्रिय रहते हैं, लेकिन सरपंचों की एक महत्वपूर्ण भूमिका है जो गांव वालों के लिए तो आँख का वो बना रहता है, लेकिन महोदय, सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही है। आज हम देहरादून आए हैं। इससे पहले मैंने 12 तारीख को माननीय मुख्यमंत्री महोदय को मुख्यमंत्री पोर्टल में एक निवेदन किया था कि हमें जो है थोड़ा समय दीजिए, हम आपके साथ एक सौहार्दपूर्वक बैठक करना चाहते हैं। हमें कोई वहाँ से ऐसा नहीं मिला। तत्पश्चात हमने प्रयास किया, अपने रानीखेत के विधायक श्रीमान प्रमोद नैनवाल जी के सहयोग से हमें आज शाम का समय मिला हुआ है। हम चाहते हैं जिस प्रकार सरकार ने सभी क्षेत्रों में विकास की गंगा बहाई है, वास्तव में आज भारत का दृश्य हम देख रहे हैं, लेकिन वन पंचायतों के बारे में भी हमारी प्रदेश सरकार, हमारी केंद्र सरकार उसका भी रुझान हो, उनकी भी वो चिंता करे, उन सरपंचों की चिंता करे।
घनानंद शर्मा, सरपंच सल्ट बिहाड़ी, ग्राम सभा बिहाड़ी। उत्तराखंड की नीरस सोई हुई सरकार से हमारा ये निवेदन है कि उत्तराखंड के 12,000, लगभग 12,000 और पंचगणों सहित लगा करके 1 लाख से ऊपर की जो हमारे ये सदस्यगण हैं, इन सभी को सरकार किस रूप में प्रयोग करती है, मैं Dhami सरकार से पूछना चाहता हूं कि सरपंच लोगों को किस नज़रिए से देखती है और सरपंचों का काम क्या है, वो लिखित में हमको आश्वासन दे। उसके बाद जो सरपंच लोगों की अनदेखी की गई है, ये हमको एक मृत पद लग रहा है कि जितने यहाँ इसमें काम हैं वो काम तो सरकारी आपके डीएफओ करेंगे, आपके फॉरेस्टर करेंगे, आपके फॉरेस्ट गार्ड करेंगे, तो क्या ये सब धूप सेकने के लिए आए हुए हैं या ये पद धूप सेकने के लिए रखे हुए हैं? आपके प्रधान क्या काम करते हैं, मैं जानना चाहता हूँ पुष्कर धामी जी से, मैं जानना चाहता हूँ प्रमोद नैनवाल जी से कि क्या काम आपके सरपंचगण वो किस का बात के लिए चुने गए हैं। जिन क्षेत्रों से आप चुने गए हैं उन्हीं क्षेत्रों से ये सरपंचगण भी चुने गए हैं। पुष्कर धामी जी के क्षेत्र से भी कोई सरपंचगण चुने गए होंगे, नैनवाल जी के वहाँ से चुने गए होंगे, मेरे क्षेत्रीय विधायक सल्ट विधायक जीना जी के वहाँ से चुने गए हैं। तो मैं सारे विधायक लोगों से कहना चाहता हूं कि आपके वहां से भी सरपंच चुने गए हैं। अगर इन सरपंचों की अनदेखी होती है तो पूरी की पूरी उत्तराखंड सरकार की अनदेखी है ये, और उदासीन रवैया है उत्तराखंड सरकार का ये, इसलिए उसको चेतना होगा। और हमारा ये कठोर निर्णय है कि अगर सरकार ने हमारी बात सुनी तो ठीक है, और ना सुनी तो आने वाले लोकसभा में पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी का बहिष्कार किया जाएगा।
मैं जानना चाहता हूं अपने मुख्य सेवक से, माननीय मुख्यमंत्री अपने पुष्कर सिंह धामी जी से कि सरपंचों की अनदेखी क्यों और सरपंचों का चुनाव एक साथ प्रदेश में क्यों नहीं हो रहा है और सरपंचों को गुमराह किया जा रहा है। मैं प्रधान सेवक से भी इस बात को मान केंद्र केंद्र के जो अपने माननीय प्रधानमंत्री जी हैं उनसे भी ये बात कहूँगा। सरपंच यहाँ पे आज जितने भी सरपंच हैं और सरपंचों के प्रतिनिधिगण हैं, ब्लॉक स्तर की कमेटी के अध्यक्ष, जिलों के जिले के अध्यक्ष यहाँ पे मौजूद हैं और इसमें हम कहीं ना कहीं हमारी अनदेखी हो रही है और हम बड़े आक्रोशित हैं। और आने वाला जो समय होगा, लोकसभा चुनाव होगा, हम अपने सहयोगी संगठनों के साथ इसका बहिष्कार करेंगे अगर हमारी मांगों पे इस मतलब ध्यान नहीं दिया गया तो।
आपने कहा कि जब वोटिंग होगी तो आप बहिष्कार करेंगे, क्या वोट नहीं डालेंगे या बीजेपी को नहीं डालेंगे, क्या करेंगे, अपना कैसे दिखाएंगे विरोध?
सीधी से बात है, कि भाजपा का जो विजन है वो विकास का है, लेकिन विकास में हमको तो निष्क्रिय कर दिया ना। सरपंच का जो पद है, हम बिल्कुल अगर हम सब मिलके इस विषय में चर्चा करके अपना विचार विमर्श करके जो भी निर्णय लगाया फिर आप लोगों के समक्ष अपना निर्णय रखेंगे आगे।
क्या शुभ नाम आपका?
हाँ, मेरा नाम भोपाल सिंह भंडारी है, मैं वन पंचायत सरपंच संगठन का ब्लॉक अध्यक्ष हूँ, विकासखंड विकासखंड से।
भोपाल जी बताइए, क्या मुख्यमंत्री से टाइम मिला है आपको, क्या कुछ मांगे आप रखने वाले हैं?
ये हमने माननीय विधायक डॉक्टर प्रमोद नैनवाल जी जो रानीखेत से हैं, उनके माध्यम से हमने लिया था टाइम उनसे, तो हमें साढ़े चार बजे का समय दिया था। आज हमारा मुख्य मुद्दा है, एक तो जो जंगली जानवरों का आतंक गाँव में हो गया है, उससे बहुत परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बाघ जो है अंदर घुस के भी लोगों को अड़ोस पड़ोस में ही मार दे रहा है, उसमें सरकार और विभाग का कोई ज़्यादा रवैया हमें नजर नहीं आ रहा है। नंबर दो, वन पंचायतों की लीसे की रॉयल्टी जो है 2014 से रुकी पड़ी है, जबकि हमारा मानना है कि जब वन पंचायत की लीसे की रॉयल्टी आपकी निकल जाती है, जब लीसा बिक जाता है, तो तत्काल प्रभाव से सरपंच को मिल जाना चाहिए। ये हमारा 2014 से अभी कई वन पंचायत है अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट की मैं आपसे बात करूँ तो अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में 2006 और 2008 से भी लीसे की रॉयल्टी अभी तक रुकी पड़ी है।
कितना बकाया वो होगा लीसे की रॉयल्टी वाला? अच्छा,
ये सब रुका पड़ा है। दूसरा हमारा एक मानना और भी है कि उत्तराखंड सरकार का एक जो लीसे की रॉयल्टी का भुगतान होना चाहिए। वन पंचायतों के अंदर जो विकास कार्यों की परेशानियाँ हैं, वन पंचायत उत्तराखंड के अंदर बारह हज़ार नवासी वन पंचायतें हैं, जिनमें अगर उनके सदस्यों को भी देखा जाए तो टोटल मिला के एक लाख आठ हज़ार हैं। तो वन पंचायतों की जो सबसे बड़ी समस्या है, हर वन पंचायत में काम नहीं हो पाता है। वन पंचायतों का क्षेत्रफल पाँच हेक्टेयर से कम है, बारह हज़ार नवासी, पाँच हेक्टेयर से कम भी वन पंचायत है, तो उनके वहाँ के गाँव का आंकलन करते हुए, वहाँ के जानवरों का आंकलन करते हुए उसको रिजर्व फॉरेस्ट्री से जमीन काटकर उनके वन पंचायतों का सीमा विस्तार किया जाना अति आवश्यक है। नंबर तीन, वन पंचायतों का क्षेत्रफल, प्रत्येक वन पंचायत को अगर मैक्सिमम भी ले ले तो अस्सी प्रतिशत सरपंचों को यही मालूम नहीं है कि हमारी वन पंचायतों की सीमाएं कहाँ हैं। जब तक राजस्व विभाग उनकी सीमा स्तंभों का निर्माण नहीं करता है तब तक उसकी जानकारी उपलब्ध नहीं हो पाती है। उस पर अतिक्रमण होने के बहुत बड़े संदेश हैं, उस पर बहुत बड़े अतिक्रमण हो सकते हैं उसके अंदर। जब सीमा का ज्ञान नहीं है तो अतिक्रमण जरूर होगा। तो तीसरा है कि वन पंचायत सरपंच आज ग्राम प्रधान से लेके हर किसी को मानदेय प्राप्त होता है, लेकिन वन पंचायतों के अंदर आप देखेंगे तो वन पंचायत सरपंच को किसी प्रकार का मानदेय प्राप्त नहीं है। सर्वप्रथम तो सरकार को हम एक सरकार से गुजारिश करते हैं, हम उनसे मेहनत करते हैं, हम उनसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं कि नंबर एक, जो जंगली जानवर है जो गांव के अंदर, उनसे निजात दिलाई जाए, और नंबर दो, जो सरपंच जंगलों की सुरक्षा करने में जुटा पड़ा है, जो वनाग्नि सुरक्षा की सुरक्षा करता है, उसका मानदेय निर्धारित करना चाहिए। तब हम लोग सब मिलकर उसके साथ एकजुट होकर एक कंधे से कंधा मिलाकर हम लोग काम कर सकते हैं।
बहुत शुक्रिया। तो देखिए, ये तमाम सरपंच हैं जो कुमाऊं और गढ़वाल के हैं, आज देहरादून पहुंचे हैं, मुख्यमंत्री से बातचीत हुई है, लेकिन सवाल यही है कि लंबे समय से चाहे वो लीसे की रॉयल्टी का मसला इन्होंने उठाया कि 2014 से अभी तक लीसे की जो रॉयल्टी वन पंचायतों को मिलनी थी वो नहीं मिल पाई, मानदेय कोई नहीं है, क्योंकि जिस कंडीशन में ये तमाम सरपंच काम करते हैं, अभी फायर सीजन आने वाला है, आप इनका एक अहम किरदार देखेंगे जंगलों में जब आग लगती है तो एक तरह से फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जिसे हम कहते हैं, जंगल के सबसे करीब जब आग की घटना होती है तो आपको एक सरपंच ज़रूर वहाँ दिखाई देंगे। तो ऐसी स्थिति में क्या इनका बीमा, इनकी बीमा होने की मांग है लंबे समय से, वो नहीं हुआ है, और मानदेय तो होना ही चाहिए। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेमंत, JAI BHART TV.